Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की जो न्यू नोटिफिकेशन है टेक्नीशियन ग्रेड वन आपके सिग्नल एंड वेरियस कैटेगरी जो कि टेक्नीशियन ग्रेड थ्री पोस्ट के लिए है। इसका फ्रेंड्स लास्ट डेट आपका आ गया है आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है या फ्रेंड्स आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो सभी डिटेल्स के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर देखिए आपने एएलपी के लिए आवेदन किया हुआ है तो आपको दोबारा से यहाँ पर क्रिएट अकाउंट करने की जरूरत नहीं है, आप directly already have an account पर क्लिक कर सकते हैं। पर अगर आप पहली बार अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करना होगा और आपको यहाँ पर भी कहेगा कि अगर आपने एएलपी के लिए आवेदन किया है तो आपको दोबारा से रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको नेशनलिटी सबसे पहले सेलेक्ट करनी होती है, आपको आपका नाम देना होगा, फुल नेम। आपने अपना नाम कभी चेंज किया है तो आप यस या नो कर सकते हैं। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करने के बाद आपका फ्रेंड्स जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं और दोबारा से यहाँ पर रीटाइप कर सकते हैं। आपका जेंडर क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, फादर नेम मदर नेम क्या है वो आपको देना होगा। आधार वेरिफिकेशन के लिए आधार कार्ड नंबर दीजिए, वेरीफाई कीजिए, आपके पास एक ओटीपी आएगी, ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। तो अगर फ्रेंड्स आपके पास आधार कार्ड नहीं है उस कंडीशन में आप इस ऑप्शन को ही सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर कोई भी आईडी प्रूफ को सेलेक्ट करके उस आईडी का नंबर और उसकी जानकारी प्रोवाइड करनी है। आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है, जनरेट जो आपको ओटीपी करना होगा, ओटीपी आने के बाद ओटीपी आपको एंटर करना होगा। पासवर्ड आपको क्रिएट करना है, पासवर्ड कैसा होना चाहिए तो पासवर्ड में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए capital letter, small letter, special character और नंबर्स आपको उस पासवर्ड में रखने होते हैं। इसके बाद पासवर्ड कंफर्म करने के बाद आप यहाँ पर preview and create an account पर क्लिक करेंगे, आपका अकाउंट जो है क्रिएट हो जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए अगर आपका अकाउंट पहले से क्रिएट है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर जाएंगे, ऑलरेडी have an account पर जाएंगे, आपका मोबाइल नंबर या मेल आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा और एक कैप्चा कोड डालकर फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए डैशबोर्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा। डैशबोर्ड ओपन होने के बाद यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए आपने यहाँ पर टेक्नीशियन ग्रेड वन के लिए अप्लाई कर दिया है तो आपको यहाँ पर देखिए आपका जो रीजन है वो आपको सेलेक्ट मिलेगा। आप यहाँ पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपसे कहेगा कि आपने इसके लिए पहले ही अप्लाई कर दिया है। अगर आप फ्रेंड्स यहाँ पर टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सेम आपको यहाँ पर जो आपका रीज़न है वो आपको सेलेक्ट करना होगा, किस रीज़न से आप अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद आप यहाँ पर इस ऑप्शन पर टिक करेंगे और नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपकी जो डाटा है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर फैच कर ली जाएगी। ऑटोमेटिक फैच कहाँ से की जाएगी, अगर आपने एएलपी का फॉर्म अप्लाई किया है तो वहाँ से ये फैच हो जाती है। अब जैसे मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है, रिलीजन सेलेक्ट करना है, चॉइस ऑफ लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करनी है, कोई भी विजिबल मार्क है तो वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो कम्युनिटी है, मतलब जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी, कब ये इशू हुआ है। अगर आपको बेनिफिट चाहिए तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। अगर आपको कौन सा बेनिफिट चाहिए, अगर आपको ट्रेवलिंग पास चाहिए तो उसके बाद आपको यहाँ पर आपका कास्ट सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, तो जो इसका ये होम पेज है यहाँ पर देखिए आपको डाउनलोड फॉर्मेट का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर जितने भी फॉर्मेट आपको दिए गए हैं उनमें से ही आपको यहाँ पर फॉर्मेट चेक करना है। जैसे S C S T certificate है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने देखिए फॉर्मेट आ जाएगा caste certificate for S C S T का। तो आपके पास इसी फॉर्मेट का जो है सर्टिफिकेट यहाँ पर होना चाहिए। ऐसे ही फ्रेंड्स अगर आप ओबीसी सर्टिफिकेट है या ओबीसी का एनसीएल सर्टिफिकेट है तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ओबीसी एनसीएल का जो कैंडिडेट का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। तो आपके पास कुछ इस तरह का जो फॉर्मेट है वो आपके पास यहाँ पर होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है आपके पास यही हो, आपको इसका प्रिंट आउट निकलवा के इसका फ्रेंड्स सर्टिफिकेट नहीं बनवाना, आपके पास कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट यहाँ पर होना चाहिए। आपके पास ओबीसी सर्टिफिकेट है, आप यहाँ पर देखिए उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, आपके पास इस तरह का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास ईबीसी है, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है तो आपके पास ईडब्ल्यूएस का आपके पास फॉर्मेट आ जाता है, तो आप ईडब्ल्यूएस का फॉर्मेट आपको देख सकते हैं। इसके अकॉर्डिंग आपके पास यहाँ पर सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए पूरा एड्रेस क्या है वो आपको यहाँ पर शो होगा। इसके बाद आप यहाँ से इस डाटा को सेव करेंगे और नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद फ्रेंड्स देखिए अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस या नो कर सकते हैं, पीएच कैंडिडेट हैं तो यस या नो कर सकते हैं, ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर है तो यस या नो कर सकते हैं, एम्प्लॉय है इंडियन रेलवेज में तो यस या नो कर सकते हैं, करंट को आपकी कोई एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स है जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में, स्टेट गवर्नमेंट में या पीएसयू में तो आप दे सकते हैं, नहीं तो आप नॉट एप्लीकेबल करेंगे। इसके बाद आपका कोर्स कंप्लीट एक्ट अप्रेंटिसशिप अगर आपने किया हुआ है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। और इसके बाद बैंक डिटेल आपको रिफंड ऑफ फीस के लिए यहाँ पर पे करना होगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो भी फीस आप पे करते हैं वो आपको रिफंड कर दी जाएगी। तो आप किस अकाउंट में अपना जो है पेमेंट रिफंड चाहते हैं उसकी जानकारी आपको यहाँ पर जो है bank detail for refund of fees में आपको यहाँ पर शो करना होगा। इसके बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद अब आपका क्वालिफिकेशन है। अब क्वालिफिकेशन में देखिए यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शन जैसे एनएसी है, आईटीआई है, टेन प्लस टू है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए टेंथ की आपको एंट्री करनी होगी, तो आपको यहाँ पर टेंथ का ऑप्शन मिलता है। स्टेट आप सेलेक्ट करेंगे, आपने फ्रेंड्स किस डिस्ट्रिक्ट से पास किया है, किस बोर्ड से पास किया है, डेट ऑफ पासिंग क्या है, रोल नंबर क्या है, ये आपको देना है। और उसके बाद फ्रेंड्स टेंथ की एंट्री आपको कर देनी है। ऐसे ही अगर आपके पास एनएसी है तो एनएसी की जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी कि स्टेट में किया है, किस स्टेट से पास किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से किया है। अगर आपके पास आईटीआई है तो आप आईटीआई की जानकारी दे सकते हैं, अगर आप टेन प्लस टू है तो आप टेन प्लस टू की जानकारी दे सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपके पास कौन सी क्वालिफिकेशन है। तो अब जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए आपके पास आईटीआई है तो आप आईटीआई सेलेक्ट करके यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके इंस्टीट्यूट का नाम क्या है, मतलब कहाँ से आपने इसको कंप्लीट किया है वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका डेट ऑफ पासिंग देना होगा, मतलब कब आपने इसको पास किया है, आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं।
तो यहाँ पर फैंसी डेट आपको यहाँ पर एंटर करने के बाद सर्टिफिकेट एनसीवीटी या एससीवीटी अप्रूव्ड है और सर्टिफिकेट टाइप कौन सा है, एनटीसी है, एसटीसी है, वो आपको देना है और उसके बाद इसे भी ऐड कर देना है। अब मान लीजिए आप ten plus two pass out भी हैं तो टेन प्लस टू की जानकारी दे सकते हैं। इसमें आपकी फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स रिक्वायर्ड है, किस स्टेट से आपने इसको पास किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से पास किया है, सेम आपका बोर्ड का नाम क्या है और इसके बाद फ्रेंड्स आपका डेट ऑफ पासिंग क्या है वो आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। तो बेसिक जानकारी है जो कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करनी होती है। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जब क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ऑप्शंस है आपके फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का। फोटोग्राफ में फ्रेंड्स सैंपल फोटो पर जाइए, आपको सैंपल फोटो यहाँ पर दी गई है, आपको कुछ इस तरह की फोटो अपलोड करनी है। इसमें फ्रेंड्स आपको कलर फोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड करना जरूरी है। इसके बाद सिग्नेचर आपको अपलोड करना है और उसके बाद सेव करके नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर देखिए आरआरबी अजमेर, जो भी आपने आरआरबी सेलेक्ट किया है इसमें आपने जो भी डाटा फिल की है अभी तक पर्सनल डिटेल में, क्वालिफिकेशन में या प्रोफाइल डॉक्यूमेंट्स में, इसमें फ्रेंड्स आपके अकॉर्डिंग जो भी पोस्ट आपकी यहाँ पर एप्लीकेबल है, आपके अकॉर्डिंग आपके जो भी प्रोफाइल है उसके अकॉर्डिंग वो आपको यहाँ पर शो करती है। इसमें फ्रेंड्स आपको प्लस वाले क्लिक पर करना है जिससे आपका जो पोस्ट है वो आपकी यहाँ पर आ जाएगी। आप एक पोस्ट के लिए अप्लाई करें, आप यहाँ पर मल्टीपल के लिए अप्लाई करें, आपको फ्रेंड्स बस यहाँ पर क्या करना क्या है, आपको यहाँ पर आपका प्रेफरेंस एंटर करना है। तो एक ही फॉर्म में आप मल्टीपल पोस्ट के लिए और मल्टीपल आप फ्रेंड्स यहाँ पर जो है रीजन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप इस ऑप्शन को टिक करेंगे, यहाँ से इसे डिक्लेयर करेंगे। प्लेस का नाम आपको कौन सा मेंशन करना है जहां से आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं। इसके बाद प्रीव्यू एप्लीकेशन पर आप क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स प्रीव्यू के ऑप्शन पर जाने के बाद अब आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आता है। अब जो पेमेंट आपको करना है ये आपको ऑनलाइन करना होगा, तो आप पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद मल्टीपल ऑप्शन जैसे कार्ड से पेमेंट आप करना चाहें, नेट बैंकिंग से करना चाहें, यूपीआई से करना चाहें, तो आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी तरीके से पेमेंट यहाँ पर करना चाहें उस तरीके से पेमेंट को आप वेरीफाई यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जब आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा तो सक्सेस पेमेंट सक्सेसफुल का आपको एक मैसेज मिलेगा। तो आपका फ्रेंड्स जो फॉर्म है वो कंप्लीटली यहाँ पर सबमिट हो गया है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन है। अब आपका फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन है पेमेंट कंप्लीट का वो आपका यहाँ पर हो गया है। अब आप यहाँ से आपका जो प्रिंट आउट है वो सेव करके अपने पास रख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप रेलवे आरआरबी टेक्नीशियन का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें।